Hello friends, welcome back to Investment Unblocked. आज इस वीडियो में हम ऐसे कुछ शेयर्स के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जिनका ROCE हाई है, ROE हाई है और साथ में वो 100 रुपीज़ से कम के शेयर हैं। मतलब कि आप अगर चाहें तो अपना, अपने फुल portfolio का 5 से 10% का अमाउंट या फिर एक्चुअली में उससे भी कम, पहले आप 3% इन्वेस्ट कीजिए, फिर 5% और फिर उसको धीरे-धीरे बढ़ा के 7, 8% एंड फाइनली 10% तक लेके जाइए। तो आप अपने portfolio का कुछ अमाउंट इन स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत ही कम रेट के शेयर्स हैं, small cap and mid cap shares हैं, साथ में इनका fundamentals अच्छा है और अगर आप चाहें तो इसको एक एसआईपी के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आ, आप स्टॉप लॉस का भी ध्यान रखिए और साथ में अपने पोर्ट, आ, portfolio, आ, मतलब पोजीशन साइजिंग का भी आप इसमें ख्याल रखें। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अपने आ, आज का जो हमारा टॉपिक है कि 100 रुपीज़ से कम के जो शेयर हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे लिस्ट में जो पहला नाम है वो है MARKSHAN PHARMA का। ये एक फार्मा बेस्ड कंपनी है। इसका एक फुल डिटेल्ड वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, तो अगर आप फुल डिटेल वीडियो इसका चाहते हैं तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर आप डेली कॉल्स चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम्स में हम लोग हमेशा कुछ ना कुछ अपडेट्स करते रहते हैं, चाहे वो इंटरडे कॉल हो या फिर पोजिशनल कॉल हो या फिर इन्वेस्टमेंट आइडिया हो। तो जिस स्टॉक हमारा जो पहला स्टॉक है वो है MARKSHAN PHARMA का। ये एक फार्मा बेस्ड कंपनी है। कंपनी दो हज़ार की कंपनी है, 2000 करोड़ की कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी है। एंड स्टॉक का पी अभी 10 का चल रहा है, वहीं पे अगर इंडस्ट्री का पी देखें तो 20 का चल रहा है, मतलब कि आधा है। मतलब कि आप ये भी बोल सकते हैं कि कंपनी अभी अंडर वैल्यूड है। साथ में अगर हम कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो वो 22% का है और ROE देखें तो वो भी 18% का है। कंपनी का ROE, ROCE दोनों काफ़ी अच्छा है। साथ में जो और दूसरी अच्छी बात है कि कोई भी परसेंटेज स्टेक का प्लेज नहीं है। साथ में प्रमोटर्स के पास 48% का स्टेक है। तो ये और जो मतलब कि पहला हमने देखा कि स्टॉक अंडर वैल्यूड है, ROCE अच्छा है, ROE अच्छा है, प्लेज नहीं है परसेंटेज। एंड जो फिफ्थ हमारा बेस्ट थिंग है वो है डेट टू इक्विटी रेशियो, जो कि वो भी नेग्लिजिबल है 0.09% के आसपास। तो अगर पूरा ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी काफ़ी अच्छी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। अब हम चलते हैं कंपनी के चार्ट के ऊपर। तो MARKSHAN PHARMA का चार्ट आपके आपकी स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे देखिए कोरोना का जो लो था उसमें कंपनी ने अपना ऑलमोस्ट 10 रुपये का लो टच किया था। कंपनी का पहले हाई गया था ऑलमोस्ट 110, 115 रुपये का। वहाँ से कंपनी का ख़राब फेज़ चल रहा था, डाउन फेज़ में कंपनी ट्रेड कर रही थी और फाइनली कोरोना के टाइम में कंपनी ने अपना 10 रुपये का लो टच किया। फिर वहाँ से मार्च 2020 से लेके मार्च 2022 तक में कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया।
और दस रुपये का शेयर ऑलमोस्ट सौ रुपया टच करने पे था। लेकिन वहाँ से फिर हमें रशिया यूक्रेन का वॉर कह लीजिए या फिर फेडरेट में हाइक बोल दीजिए इन सब कुछ रीजंस के कारण कंपनी फिर से डाउन ट्रेंड में आई है और 97 का हाई बनाने के बाद अभी कंपनी करीब पचास रुपये के ऊपर ट्रेड कर रही है। कुछ दिन पहले ही कंपनी ने अपना लो बनाया था चालीस रुपये का और अभी पचास रुपये पे ट्रेड कर रही है। आप इसमें अपने portfolio का एक छोटा सा अमाउंट आप इसमें इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। कंपनी फंडामेंटली काफ़ी अच्छी कंपनी है और आप इसमें एसआईपी भी कर सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा अपने portfolio के, अपने पोजीशन साइजिंग का ध्यान रखना है। और किसी भी एक स्टॉक में अपना सारा अमाउंट ना झोंके, आप थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा अमाउंट करके आप इन्वेस्ट करें। नेक्स्ट जो हमारी कंपनी है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है T V eighteen broadcast. T V eighteen broadcast भी अच्छी कंपनी है। बीच में मर्जर का जो न्यूज़ आया था जिस कारण से कंपनी में हमें ऑलमोस्ट पचास परसेंट का एक गिरावट देखने को मिला। तीन से चार दिन में ही कंपनी ने, कंपनी का शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा ही करेक्ट हुआ था। अभी अब कंपनी के मार्केट कैप के बारे में बात करें तो छः हज़ार करोड़ की कंपनी है। पहले जो हम लोग MRKSHAN PHARMA का बात कर रहे थे वो दो हज़ार की कंपनी थी, ये छः हज़ार करोड़ की कंपनी है। स्टॉक का पी अभी ग्यारह पे है और वहीं पे इंडस्ट्री का पी साठ पे है। तो इस शेयर को भी आप बोल सकते हैं कि ये एक अंडर वैल्यूड कंपनी है। कंपनी कंपनी का ROCE की बात करें तो बीस परसेंट का है और वहीं पे कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी तेरह परसेंट का है, जो कि फिर से एक अच्छी बात है क्योंकि देखिए हम लोग बीस परसेंट से ऊपर के कंपनी को एक्चुअली में अच्छा ROCE, ROE वाली कंपनी मानते हैं। लेकिन यहाँ पे जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों में कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हुआ है और खास करके कंपनी अभी एक अंडर वैल्यूड कंपनी चल रही है, चालीस रुपये का शेयर है। तो अभी कंपनी में अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो कंपनी अभी आगे बढ़ सकती है। प्रमोटर्स के पास साठ परसेंट का स्टेक है, कोई भी प्लेज नहीं है परसेंट स्टेक का। अगर डेट टू इक्विटी की बात करें तो कंपनी के पास कर्जा है लेकिन बहुत ही कम है, वो नेग्लिजिबल है, तो वो उतना मैटर नहीं करता है। ज़ीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट का कर्जा है तो वो नेग्लिजिबल है। अब यहाँ से जब हमने कंपनी का बेसिक डिटेल्स देख लिया है तो इसके बाद हम कंपनी के चार्ट के ऊपर चलते हैं। अगर हम कंपनी के चार्ट के ऊपर बात करें तो आप देखिए कंपनी ने अपना हाई बनाया था एटी टू रुपीज़ का कुछ दिन पहले। मार्च मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू में कंपनी ने ऑलमोस्ट अस्सी रुपये का हाई बनाया था। उसके बाद जब मर्जर का न्यूज़ आया, जब ये मर्जर का न्यूज़ आने वाला था उस समय भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा एक ग्रोथ दिखाया था। बोलते हैं ना कि जो इंसाइडर्स न्यूज़ रहते हैं वो लोग पहले से उनको पता चल जाता है कि कब कंपनी बढ़ने वाली है। तो जब ये न्यूज़ आने वाला था आप देख सकते हैं फरवरी में पचास रुपये का था और वहीं से एक महीने में कंपनी पचास से अस्सी हो गई। लेकिन जब जो यहाँ पे जो इंसाइडर्स थे उनको पता चल गया कि नहीं अब ये नहीं टिकने वाली, फिर वो वहाँ से निकलना शुरू किए और कंपनी का शेयर प्राइस मर्जर न्यूज़ के बाद अस्सी रुपये से सीधे चालीस रुपये तक पहुँच गया। कंपनी ने अपना लो बनाया था ऑलमोस्ट पैंतीस रुपये का और अभी चालीस रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है। आप यहाँ पे अगर पोजीशन बनाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि अगर इस चीज़ को तोड़ता है, मतलब कि अगर तैंतीस रुपये या तीस रुपये के आसपास के लेवल को तोड़ता है तो आप वहाँ से निकल जाइए। कंपनी फंडामेंटली ठीक है, लेकिन आजकल जो ओटीटी का ज़माना है तो इन सब कंपनी को सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी थर्टी एट का चल रहा है। आप अपना थोड़ा अमाउंट इसमें एक्यूमुलेट कीजिए और लॉन्ग टर्म के लिए ये नहीं है शेयर, इसमें आपको प्रॉफिट होता है, आप अपना प्रॉफिट बुक करके आप निकल जाइए। ये हमारा दूसरा शेयर था और ये भी मैं बोलूँगी कि थर्टी के आसपास का आप अपना स्टॉप लॉस रखिएगा कि क्योंकि एक बार अगर कंपनी गिरना शुरू होती है ना, आप देख सकते हैं चालीस, अस्सी से चालीस हो गया और ये कब ये तीस से पंद्रह पे पहुंच जाएगा आपके नज़र के सामने पता गिर जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा। तो एक बार जब आपका स्टॉप लॉस हिट होता है तो आप यहाँ से निकल जाइए। हमने दो कंपनी का बात किया, एक MARKSHAN PHARMA और एक टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट। नेक्स्ट जो है हमारा ये नंदन डेनिम है, ये और भी छोटी कंपनी है, बहुत ही स्मॉल कंपनी है, आ, मात्र 380 करोड़ का आ, कंपनी का साइज़ है। प्रमोटर्स के पास 64% का स्टेक है, कोई भी प्लेज नहीं है परसेंटेज, लेकिन इस कंपनी में डेट है ऑलमोस्ट 1.04% का डेट है। तो एक्चुअली हम लोग जो मानना है हमारा कि अगर 1% से नीचे है तो कंपनी ठीक है, उतना डेट नेग्लिजिबल है, चल सकता है, लेकिन एक से ज़्यादा ऊपर वाले डेट को हम लोग उतना प्रेफर नहीं करते हैं। तो ये भी अगर आ, कोई स्टूडेंट हैं हमारे व्यूअर्स में या कोई आ, जो इस वीडियो को देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि उनको हंड्रेड से नीचे वाले शेयर्स खरीदना है, तो आप इन सब में अपना ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ये सब शेयर रखने लायक नहीं है। कंपनी का ROCE देखा जाए तो बारह परसेंट का है, कुछ खास अच्छा नहीं है। कंपनी का ROE भी कुछ खास अच्छा नहीं है, तेरह परसेंट का ही है। तो ओवरऑल जितना मुझे यहाँ पे दिख पा रहा है, ना तो कंपनी का पी, ना तो कंपनी का ROCE अच्छा है, ना तो ROE अच्छा है, डेट है, और जो दो तीन चीज़ अच्छे हैं कि कंपनी अभी छोटी कंपनी है तो वो बढ़ सकती है, उसके पास अगर वो थोड़ा मेहनत करे तो कंपनी के पास अभी आसमान खुला हुआ है। प्लेज नहीं है परसेंटेज, और, और देखा जाए तो इंडस्ट्री के हिसाब से कंपनी अभी अंडर वैल्यूड चल रही है। स्टॉक का पी छः का है और वहीं पे इंडस्ट्री का पी अभी तेईस का है, तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि कंपनी अभी अंडर वैल्यूड चल रही है। अब अगर हम कंपनी के कंपनी के अगर हम चार्ट पे चले तो नंदन डेनिम्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने अपना हाई बनाया था सत्तर रुपये का। ज़्यादा दिन की बात नहीं है, बस अप्रैल में ही कंपनी ने अपना हाई बनाया था सत्तर रुपया का। और फिर वहाँ से जो कंपनी के शेयर में फॉल आया, सत्तर रुपये से सीधे कंपनी पैंतीस रुपये मतलब कि हाफ से भी आ, कम हो गई, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा का, सेवेंटी परसेंट तक का ऑलमोस्ट ये वाइप अप हो, हो चुका है। अभी पच्चीस छब्बीस के करीब कंपनी ट्रेड कर रही है। एक यहाँ पे बेस बनाने का कोशिश कर रही है कंपनी, लेकिन अगर यहाँ पे सस्टेन नहीं करती है तो अगेन ये एक बार नीचे आ सकता है। और तो आप बड़ा अमाउंट इसमें इन्वेस्ट ना कीजिए, छोटा-छोटा अमाउंट अगर आप चाहते हैं तो इन्वेस्ट कीजिए और इसको trading purpose पे लीजिए। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो ट्रेंड भी है वो भी डाउन ट्रेंड में चल रहा है, ना ही तो कंपनी के fundamentals अच्छे हैं। जब होता है कि कंपनी डाउन ट्रेंड्स में हो लेकिन कंपनी के fundamentals अच्छे हैं तो आप उसको इन्वेस्टमेंट तौर पर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ना तो कंपनी का fundamentals अच्छा है ना तो डेट अच्छा है, इस कारण से आप इसको trading purpose से लीजिए और इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से मत लीजिए। कंपनी यहाँ पे अपना एक बेस बनाने का क्रिएट कर रही है। होप कि अगर ग्लोबल सेंटिमेंट अच्छा रहा, हमारा शेयर मार्केट अच्छा परफॉर्म किया तो कंपनी यहाँ से एक रिवर्स ले सकती है और अगर रिवर्स लेती है तो ये राउंड बॉटम कवर कर सकती है, मतलब कि 26 से लेके अभी तक आप फिर से कम से कम 60-70 तक का आप टारगेट लेके चल सकते हैं। लेकिन शर्त है कि कंपनी वैसा परफॉर्म करना चाहिए। ये टाइम लेगा, जैसे आप देखिए कि तीन से चार महीने में ये सिक्सटी परसेंट गिर गया, लेकिन ये तीन से चार महीने में ये बढ़ने का उम्मीद नहीं है। ये आपको साल भर ले लेगा, लेकिन साल भर में अगर देखा जाए तो वो आपको सौ से डेढ़ सौ, दो सौ परसेंट तक का प्रॉफिट बना के दे सकता है। ये हुआ हमारा एन डी एल, मतलब कि हमारा ये तीसरा कंपनी था। नेक्स्ट जो हमारा लास्ट कंपनी है वो है यश पक्का। यश पक्का one of the one of my favourite shares में से आप बोल सकते हैं। मेरा इसमें अभी होल्डिंग है। कुछ दिन पहले ही आ, इसके बारे में हमने अपडेट भी किया था कि एक, ये एक पेपर बेस्ड कंपनी है। तो जब ये न्यूज़ आया था फर्स्ट जुलाई को कि जितने भी प्लास्टिक्स जो वन यूज़ वाले प्लास्टिक्स हैं उनको उनके ऊपर बैन लगा था, तो उस कारण से कंपनी के शेयर प्राइस में हमें काफ़ी अच्छा एक इंक्रीमेंट देखने को मिला था पिछले आ, कुछ दिनों में, मतलब कि एक तारीख से लेकर दस तारीख तक के बीच में कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। वो चीज़ हम अभी चार्ट पे देखेंगे, लेकिन अभी हम कंपनी के अगर कुछ रेशियोज़ वगैरह की बात करें तो आप देखिए कंपनी बहुत ही छोटी कंपनी है, तीन सौ चार सौ करोड़ की कंपनी, बहुत ही छोटी कंपनी है। स्टॉक का पी दस पे है, इंडस्ट्री का पी चौदह पे है, तो ज़्यादा अंडर वैल्यूड नहीं है। और इवन अभी जो कंपनी में एक ग्रोथ देखने को मिला है जिस कारण से इसको अभी पी भी हाई मिल रहा है। कुछ दिन पहले अगर देखा जाता तो ये शायद छः या सात के पी पे ट्रेड हो रहा होता।
जिसमें बेस्ट दूसरी थिंग है कि ROCE और ROE देखिए, ROCE ROE दोनों अच्छा है, पच्चीस पच्चीस परसेंट का है, लेकिन प्रमोटर्स के पास 49% का स्टेक है, जिसमें कि उसमें उन्होंने स्टेक को भी प्लेज रखा है, 85% ऑफ द स्टेक जो है वो प्लेज है। तो ये चीज़ एक देखने वाली बात है। डेट टू इक्विटी रेशियो देखा जाए तो 0.6% है, ठीक है, आ, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है। प्राइस टू अर्निंग भी 10 का है, ठीक ठाक है। इस आ, इस शेयर में मैं पर्सनली मैं बुलिश हूँ। ऑब्वियसली मैं trading purpose से इसको ले ली हूँ, तो अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। आप trading purpose से लीजिए, इन्वेस्टमेंट के लिए मैं फिर से इसमें नहीं कहूँगी कि आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर इन्वेस्टमेंट के लिए देखा जाए तो ये, जो MARKSHAN PHARMA जो हमने फर्स्ट कंपनी डिस्कस किया था उसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये था यश पक्का के बारे में। आप देखिए अभी 66 का लो बनाया था और हाई बनाया था एक सौ छः रुपये का। तो अब अगर हम कंपनी के चार्ट के ऊपर चलते हैं तो हम यहाँ पे कंपनी का यश पक्का लिमिटेड, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक तारीख से एक तारीख को कंपनी जो न्यूज़ आया था वन यू वन यूज़ वाले प्लास्टिक के ऊपर बैन का, तो एक तारीख से कंपनी बढ़ना शुरू की थी। अगर मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको दिखाऊं तो ये वाला जो चार्ट है ये 21 जून का है और वहाँ से एक महीने में, एक महीने पहले कंपनी साठ रुपये पे ट्रेड हो रही थी, 66 पे, और बस एक महीने में कंपनी ने एक सौ छः रुपये का हाई बनाया, मतलब कि ऑलमोस्ट 40% का एक महीने में कंपनी में हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला। ये एक कंपनी के चार्ट के ऊपर ये एक रेजिस्टेंस लाइन था जिसको कंपनी क्रॉस नहीं कर पा रही थी। पहला एक बार, दो बार, तीन बार, और देखा जाए तो यहाँ पे भी वो आना चाह रही थी, लेकिन फिर से इस रेजिस्टेंस के कारण से कंपनी यहाँ तक नहीं पहुँच पाई। लेकिन अभी इस न्यूज़ के बाद जो कंपनी में हमें एक उछाल देखने को मिला था, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ से लेके एक सौ दस रुपये तक का हाई बनाया था, तो उस समय कंपनी ने इस जो रेजिस्टेंस लाइन था उसको क्रॉस कर चुका है। कंपनी ने उस रेजिस्टेंस लाइन को क्रॉस किया और फिर उसके बाद रिटेस्ट करने के लिए वापस इस लाइन के आसपास ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ पे आप अपना पोजीशन बना सकते हैं। अगर ग्लोबल सेंटिमेंट अच्छा रहा, हमारे Indian Stock Market का सेंटिमेंट अच्छा रहा, तो कंपनी यहाँ से फिर से एक बाउंस बैक दिखा सकती है, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी आ, किसी भी कंपनी या जब भी शेयर मार्केट चलता है तो वो जिगजैग मैनर में चलता है। तो कंपनी अभी हाई बनाई है, फिर अभी रिटेस्ट हुआ है, अब फिर से कंपनी आगे जा सकती है। तो आप इसको भी trading purpose से लें, इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से ना लें। तो आज इस वीडियो में हमने चार स्टॉक के बारे में डिस्कस किया। पहला था हमारा MARKSHAN PHARMA, दूसरा था हमारा टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट, तीसरा था नंदन डेनिम और चौथा जो था फाइनल वो है यश पक्का। तो चार शेयर के बारे में हमने डिस्कस किया, चारों का ROCE ROE अच्छा है।
यश पक्का में हर हल्का सा परसेंटेज प्लेज है। बाकी अगर देखा जाए तो नंदन डेनिम्स में थोड़ा सा डेट टू इक्विटी हाई है, लेकिन MARKSHAN PHARMA में मुझे सब कुछ परफेक्ट लगा। तो अगर आप चाहें इसमें तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और इसका डिटेल वीडियो जैसा आप मैंने आपको बताया कि लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। हमारे डेली कॉल्स के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.